नमस्कार। माटी वाली कहानी का प्रमुख लक्ष्य है टिहरी बांध के बनने पर वहाँ से जो लोग विस्थापित हुए थे। विस्थापित होने का मतलब है वहाँ से असहाय और गरीब लोगों को हटा दिया गया था, यानी अपने स्थान से वो अलग कर दिए गए थे। लेखक चाहता है कि वहाँ से जो विस्थापित लोग थे उनकी समस्या और पीड़ा को लोगों को समझाए और जिसके कारण लोग उनके प्रति सहानुभूतिपूर्ण भावना बनाएं और उनके स्थापित होने में उनका सहयोग भी दें। शहरों के विकास तथा औद्योगिकरण की प्रक्रिया ने विस्थापन की समस्या को जन्म दिया है। आप सभी जानते हैं कि शहरों का जो विकास हो रहा है उसके कारण लोग विस्थापित हो रहे हैं। यहाँ पर धन दौलत और जो साधन संपन्न हैं वह लोग तो अपना ठिकाना और कहीं बना लेते हैं, लेकिन वास्तविक समस्या गरीब लोगों के सामने आती है, जैसा कि माटी वाली कहानी में बताया गया है। गरीब लोग कौन होते हैं? जो रोज कमा करके हर रोज चूल्हा जलाते हैं और विस्थापितों को अपना निवास स्थान छोड़ करके नया निवास स्थान ढूंढना पड़ता है। निवास स्थान यानी रहने की जगह। नए स्थान पर जीवन यापन करने के लिए उन्हें काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। छोटे किसान हैं, मजदूर हैं या छोटे दुकानदार हैं, उनके लिए यह समस्या और भी गंभीर हो जाती है। विस्थापन होने की प्रक्रिया में हर व्यक्ति को पूरा पूरा न्याय कभी भी नहीं मिल पाता है, इसलिए सरकार को लोगों को उनके स्थान से अलग करने से पहले इस समस्या पर पूरा विचार कर लेना चाहिए। कहानी के आरंभ में यदि आप देखेंगे तो माटी वाली के जीवन और उसके कार्य पर प्रकाश डाला गया है कि वह क्या काम करती थी, यानी कि वह मिट्टी ढोने का काम करती थी, घरों के चूल्हे लीपने के लिए मिट्टी लेकर के जाती थी। और कहानी में यह भी बताया गया है कि टिहरी नगर के लोगों के लिए माटी वाली कितनी महत्वपूर्ण थी। उसके द्वारा जो मिट्टी लाई जाती थी उससे घर के चूल्हे को चमकाया जाता था, पवित्र बनाया जाता था और इन्हीं लोगों के सहारे उसका जीवन चलता आया है, क्योंकि वह माटी को मामूली से दामों में बेच देती है, साथ ही लोग उसे रोटी और खाने की वस्तुएं भी दे देते हैं। लेखक ने कहानी के अंतिम भाग में टिहरी पर बांध बनने के कारण माटी वाली और उसके जैसे गरीब लोगों की, जो उनके विस्थापित लोग हैं, घर उठाए जाने की समस्या की ओर पाठक का ध्यान आकृष्ट किया है। लेखक ने बताया कि जिन लोगों की ज़मीन जायदाद जायदाद नहीं है वे क्या क्लेम करेंगे।
उनको घरों से निकालने का सीधा अर्थ है उन्हें उजाड़ देना। यहाँ पर जो गरीब वृद्धा है उसका पति अत्यंत असहाय है, शक्तिहीन है और लाचार है। अनपढ़ और गरीब आदमी के पास ज़मीन जायदाद होती ही नहीं तो उसके कागज़ कहाँ से लाएंगे। सरकारी अधिकारी तो ज़मीन के कागज़ देखकर ही उन्हें ज़मीन दिलाने की बात करते हैं, किंतु संबंध तो उस स्थान से सदियों से बना आया है, लेकिन उनके पास उसका प्रमाण नहीं होता है कि वह ज़मीन उनकी है। उसके लिए उन्हें किसी कागज़ या प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं थी। अब ऐसे गरीब और मजदूर लोगों का क्या होगा? इसी प्रश्न को उठाना इस कहानी का मूल जो उद्देश्य है लेखक का वह है। यहाँ पर जो बुढ़िया माई हैं उनके शरीर को बुढ़ापे ने गठरी के समान बना दिया था और उनके पति भी बिल्कुल बीमार रहने लगे थे और दोनों रूखी सूखी रोटियां खा करके रहते थे। उनकी दशा जो थी अत्यंत असहाय और दयनीय थी। उन्हीं विस्थापित लोगों की कहानी बताई गई है लेखक के द्वारा। अगर आपको इस पाठ से संबंधित कोई प्रश्न है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। Thank you for watching.